Hello friends, welcome to Edu Traino. Edu Traino के इस सेशन में हम लोग tense के बारे में पढ़ते हैं और tense में अभी तक हमने कवर किया है present indefinite tense, present continuous tense और अभी हम लोग पढ़ रहे हैं present perfect tense. यदि फ्रेंड्स आप में से कोई अभी तक प्रेजेंट इंडेफिनिट और प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense के वीडियोज नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक्स दिए गए हैं, आप वहां से इन्हें देख सकते हैं। और present perfect tense में हमने अभी तक कवर किया है present perfect tense का जो सिंपल सेंटेंस होता है यानी कि अफर्मेटिव सेंटेंस, दूसरा अपना Negative Sentence, और कल के वीडियो में हमने कवर किया था present perfect tense का Interrogative Sentence. तो फ्रेंड्स आज present perfect tense का लास्ट सेशन देखेंगे, यानी कि present perfect tense का जो Interrogative Negative Sentence होते हैं उनकी पहचान क्या होती है, उसका रूल क्या होता है और उसके साथ उसके कुछ एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक यदि आपने Edu Traino को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आज का सेशन शुरू करते हैं और देखते हैं present perfect tense का जो Interrogative Negative Sentence है उसकी पहचान हम लोग कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स कोई भी वाक्य दिया गया हो उसके आरंभ में क्या अथवा क्यों शब्द आए तथा अंत में नहीं के साथ चुका है, चुकी है, चुके हैं, या कहें तो या है, ये है, ये है, ऐसे शब्द यदि आपको दिखाई देते हैं तो वहां कंफर्म हो जाना है कि यहां पे present perfect tense का Interrogative Negative Sentence है। और जैसे ही हमें क्लियर हो जाए कि ये present perfect tense का Interrogative Negative Sentence है तो वहां पे हमारा आधा काम क्लियर हो जाता है। अब बाकी का बचा रूल का, तो सिंपल सा रूल है, जैसे कि हम लोग इंट्रोगेटिव में देखते थे हैज या हैव फिर सब्जेक्ट, और यहाँ जब निगेटिव आ जाएगा तो यहाँ पे हमारा रूल क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट के पास केवल नॉट जुड़ जाता है, बाकी सेम वैसे ही रहता है। तो रूल क्या हो जाएगा, हैज या हैव, फिर सब्जेक्ट यानी कि कर्ता लिखते हैं, फिर नॉट, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट यानी कि कर्म लिख लेते हैं। प्लस में हम लोग क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं बोलते हैं। यदि एक वचन करता है यानी कि सिंगुलर नंबर है तो उसके साथ हम लोग क्या यूज करेंगे, हैज। तथा यदि बहुवचन करता है तो इसके साथ हम लोग यूज करते हैं हैव का प्रयोग। यदि बहुवचन का मतलब एक से अधिक लोग हैं तो वहां पे हम लोग हैव लगाएंगे, और जब कोई सिंगुलर नंबर है तो वहां पे हम हैज लगाएंगे। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपके मन में जो भी डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। फर्स्ट एग्जाम्पल है, क्या पिताजी बाजार नहीं गए हैं? तो जैसे ही सेंटेंस हमें मिलता है तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे क्या शब्द आ रहा है क्या, जो कि इसकी पहचान है, क्या अथवा क्यों। तो यहाँ दिख रहा है कि हाँ क्या शब्द आ रहा है, और बीच में हमें नहीं के साथ गया है, गई है, गए हैं में से हमें शब्द मिल रहे हैं, यानी कि हमें ये क्लियर हो गया कि ये present perfect tense का Interrogative Negative Sentence है। तो उसके रूल के हिसाब से हम बना लेंगे। तो पिताजी बाजार नहीं गए हैं यानी कि सिंगुलर नंबर है, तो सिंगुलर नंबर के साथ हम हैज का प्रयोग करेंगे। हैज फादर not go का थर्ड फॉर्म लगा लिया हमने, गान टू मार्केट। क्या पिताजी बाजार नहीं गए हैं? Has father not gone to market. Next, क्या वे अपना काम पूरा नहीं किए हैं? क्या वे अपना काम पूरा नहीं किए हैं? इस सेंटेंस से हमें क्लियर हो रहा है कि स्टार्टिंग में हमें क्या शब्द मिल रहे हैं, लास्ट में नहीं। इसका मतलब हुआ ये इंट्रोगेटिव और Negative Sentence है present perfect का। और वे शब्द आया है, वे में बहुत सारे लोग आ जाएंगे, इसलिए ये क्या है, बहुवचन है, यानी कि प्लूरल नंबर है। और उसके साथ हम क्या यूज करेंगे, हैव। तो हैव दे not complete का थर्ड फॉर्म लगाएंगे, कंप्लीटेड देयर वर्क। क्या वे अपना काम पूरा नहीं किए हैं? नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। क्या वे फुटबॉल खेलने नहीं गए हैं? क्या वे फुटबॉल खेलने नहीं गए हैं? तो जैसे हमें सेंटेंस क्लियर हो जाए present perfect का Interrogative Negative है, तो हम उसके रूल से हिसाब से बना लेंगे। Have they not gone to play football. क्या वे फुटबॉल खेलने नहीं गए हैं? Have they not gone to play football. Next है, क्या महेश और दिनेश नाश्ता नहीं किए हैं? तो एक से अधिक लोग हो गए, यानी कि ये क्या हो गया, बहुवचन हो गया। और उसके अनुसार हम क्या लगाएंगे, हैव। हैव फिर सब्जेक्ट लिखेंगे महेश एंड दिनेश, क्योंकि कर्ता महेश और दिनेश है, तो हमने लिख लिया हैव महेश एंड दिनेश। इसके बाद हम क्या जोड़ेंगे, not. Have Mahesh and Dinesh not, take का थर्ड फॉर्म हो गया टेकन ब्रेकफास्ट। क्या महेश और दिनेश नाश्ता नहीं किए हैं? Have Mahesh and Dinesh not taken breakfast. Next है, क्या आपने फिल्म नहीं देखी है?
तो क्या हो जाएगा? हैव you not सी का थर्ड फॉर्म ले लिया हमने, सीन द मूवी, क्या आपने फिल्म नहीं देखी है? और लास्ट एग्जाम्पल है, दीपक दवा क्यों नहीं खाया है। जैसे ही वाक्य के बीच में हमें क्यों शब्द मिलता है तो उसकी इंग्लिश हम लोग सबसे पहले क्या लिख लेते हैं, वाई। क्योंकि इंग्लिश हमने लिख लिया वाई, इसके साथ हम क्या लगाए, हैज, चूंकि सिंगुलर नंबर है करता, वाई हैज दीपक, फिर क्या जोड़ लिए, not, why has Deepak not eaten medicine. आप यहाँ पे टेकन भी यूज कर सकते हैं। तो दिनेश, दीपक दवा क्यों नहीं खाया है, why has Deepak not eaten medicine. तो फ्रेंड्स, आई होप आपको present perfect tense का Interrogative Negative क्लियर हो गया होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें, जिससे कि उन्हें इंग्लिश इजीली समझ में आए और उनके साथ किसी भी प्रकार का दिक्कत ना आए। आई होप आज के लिए बस इतना ही। Thanks for listening and always be with Edu Traino. Thanks.